Most welcome students, यदि दूर करना चाहते हो यूपी board का फियर तो बने रहना DJ Sir Channel के नियर। ये आज का जो सेशन है बहुत ही ज़्यादा most important है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए आप हिंदी का विषय कैसे तैयार करेंगे। और डियर यदि इन नियमों का आप पालन करते हैं तो हिंदी में आप अपना शत प्रतिशत देकर आएंगे। ये DJ Sir Channel का वादा है। करना क्या है आप लोग को डिस्टेंस, कुछ भी नहीं करना है, बस दिए गए जो इंस्ट्रक्शन है इनका पालन करना और इसी के बेस पर आप लोग को अपनी तैयारियां करनी है। तो चलिए जितने भी class 10th के विद्यार्थी हैं फटाफट जुड़िए और दूसरों को भी जोड़िए। कक्षा 10 का ये बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन विषय हिंदी है और हिंदी का काम तमाम आप कैसे करेंगे पाँच बचे हुए 5 से 6 दिनों में। देखिए पहले डिस्टेंस आप लोग करना क्या है, पहली महत्वपूर्ण जब बात इसमें निकल कर आती है जो वो है हिंदी विषय के अंतर्गत खद्य गद्य हो गया, पद्य हो गया, संस्कृत खंड काव्य हो गया, व्याकरण हो गया, काव्य सौंदर्य हो गया, खंड काव्य संबंधित जो प्रश्न होंगे तो ऐसे ही पूछे जाएंगे। यानी हिंदी विषय का जो आपका पेपर होगा उसमें गद्य मिलेगा, पद्य मिलेगा, संस्कृत खंड मिलेगा, व्याकरण मिलेगा, काव्य सौंदर्य मिलेगा, खंड काव्य मिलेगा एवं सम निबंध, ये सभी चीजें शामिल होंगी। देखिए परीक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए समय और समय का जो होता है बहुत जरूरी होता है, म-, बहुत ज़्यादा मायने रखता है और पाठ्यक्रम बहुत इंपॉर्टेंट है और विषयों का जो पुनरावृत्ति है वो बहुत जरूरी है, ठीक है। उसके बाद जब आप बढ़ते हैं इसमें आगे तो देखिए दूसरी महत्वपूर्ण पॉइंट क्या आप लोग को ध्यान रखना है अपने एग्जाम के लिए, जब भी हिंदी का पेपर आप देने जा रहे हैं तो निर्धारित काव्य का अध्ययन करते समय कविता में निहित काव्य सौंदर्य जैसे रस, छंद, अलंकार हो गया, तो इसको भी ध्यान दीजिएगा, परिभाषा उदाहरण को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। और देखिए, अ, मूल भाव को समझना है आप लोग को, सारांश, उद्देश्य और भाषा शैली को समझना है। कोई भी रचना अगर आप पढ़ रहे हैं तो उसमें इन सभी चीजों का विशेष ध्यान देना है। शब्द रचना के तत्वों में देखिए अगर यहाँ पर हम लोग बात करें तो उपसर्ग हो गया, परसर्ग हो गया, समास हो गया, पर्यायवाची हो गया, तत्सम शब्द की बात हो गई, तद्भव की बात हो गई, इन सभी चीजों को अच्छे से देख लेना है। उपसर्ग, परसर्ग, समास, पर्यायवाची, ये सभी जो बातें होंगी ये व्याकरण संबंधी, तो यहाँ से प्रश्न मिल सकता है आप लोगों को। और परीक्षा के पूर्व देखिए क्या है, प्रश्न पत्र और आदर्श प्रश्न पत्र नहीं, जो, अ, कोई पूर्व पत्र अगर मिल, मिल जाए पिछला प्रश्न पत्र तो उसको एक बार आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। प्रश्न और पेपर जब आप लोग को मिले तो पेपर को पहले ध्यान से पढ़ना है, समझने के पश्चात ही उत्तर लिखना है कि इस पर आप बहुत बेहतर तरीके से लिख सकते हैं। वर्णनात्मक प्रश्नों के उत्तर जो लिखना है तथ्यपरक एवं स्पष्ट लिखे तथा प्रयास करें कि व्याकरण एवं वर्तनी संबंधित अशुद्धियां न हो। अंक के अनुरूप जो है शब्द सीमा का ध्यान रखें। ये देखिए बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि शब्द सीमा का ध्यान लिख, आपका ध्यान रखते हुए पेपर देना है। यानी उत्तर लिखते समय आप लोग को शब्द सीमा का ध्यान सबसे ज्यादा जरूरी है। यदि आप इसका ध्यान नहीं देंगे तो निश्चित तौर पर आपका पेपर जो होगा वो छूट जाएगा। तो समय, समय सीमा का ध्यान रखते हुए पेपर को आप लोग को लिखना है। लेखक एवं कवि का जीवन परिचय लिखते समय क्या है, फ्लो चार्ट का याद रखना है और इसी फ्लो चार्ट के पैटर्न पर आप लोगों को काम करना है। कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर जो लिखा गया देखिए कबीर दास के बारे में यहाँ पर दिखा रहा हूँ आप लोग को, बता रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन देख रहे हैं। जैसे कबीर दास के बारे में पूछ दिया अगर आप लोगों से तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, कबीर दास के बारे में अगर देखा जाए तो जन्म की बात हो गई, उनके स्थान की, जन्म स्थान की बात हो गई, माता पिता हो गए, भाषा शैली हो गई, कृतियां हो गई और उसके साथ ही साथ मृत्यु कब हुआ। इतनी बातों को याद रखेंगे तो इसमें जो पंचायत और जोड़ कर लिखना होता है इसको आप अच्छे से लिख देंगे, ठीक है। तो इन सभी बातों के पैटर्न पर आप याद रखेंगे तो उसमें ऑटोमेटिकली आप पेज भर लेंगे।
ये पढ़े उन्होंने, ये पढ़ा वो पढ़ा, उनका प्रारंभिक जीवन कष्टों में बीता, ये वो लेखक जीवन का ज़्यादातर यही होता है लेखक और कवि का। तो कबीरदास देखिए जन्म स्थान, माता पिता, भाषा शैली, कृतियां और मृत्यु, ये सभी चीजें इसी पैटर्न पर आप लोग को लिखना है। पैराग्राफ आधारित प्रश्न को हल करने से पूर्व एक से अधिक बार अवश्य पढ़ लें और अच्छी समझ से समझ लें कि उत्तर लिखना प्रारंभ तब समझिएगा, समझ लीजिए उसको अच्छे से तब। और जब भी आप लिखिए हिंदी का पेपर तो उसमें अल्प विराम आप लोग कहाँ देना है, पूर्ण विराम कहाँ देना है, जो व्याकरण के नियम है उन सभी चीज़ों की सावधानी पूर्वक अगर उस तरीके से सावधानी नियमों का पालन करते हुए आप लिखेंगे तो निश्चित तौर पर आप एग्जामिनर को प्रभावित करेंगे। निबंध लिखते समय देखिए प्रस्तावना हो गया और उपसंहार हो गया, इन सभी बातों का तो ध्यान देना ही पड़ता है। तो प्रस्तावना जैसे हो गया, उपसंहार हो गया और उसके बाद हेडिंग वाइज लिखकर उसको अच्छे से लिखिए और भटकना नहीं है। भटकने का मतलब क्या है कि क्रमबद्धता, विचार, भाषा शैली और समय, शब्द सीमा का ध्यान बहुत ज्यादा रखना है। संस्कृत खंड पर आधारित जो आप लोग को मिले उसको स्पष्ट लिखिए। देखिए राइटिंग पर क्या होता है, नंबर नहीं मिलता है, लेकिन राइटिंग अगर खराब आप लिखिए तो नंबर जरूर कटता है, तो इसका विशेष ध्यान रखते हुए अपना उत्तर जो आप लोग को देना है। खंड काव्य में देखिए अपने जिले से रिलेटेड आप पता चला कि आप को जो भी पूछ दिया गया कि जो तुमुल खंड काव्य कहाँ का है, पता चला कि आपके जिले का नहीं है, लेकिन पता चला वो वाराणसी जिले का है, लेकिन आप कहीं दूसरे जिले के, तब वहाँ से आप लोगों का तुरंत नुकसान होना तय है। तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखते हुए अपने एग्जाम को बेहतर तरीके से दीजिए। जल्दी मिलते हैं हम लोग किसी अन्य क्वेश्चन टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत। और इतने इंस्ट्रक्शन का यदि आप पालन करेंगे तो आप लोगों को हिंदी में शत प्रतिशत सफलता पाने से कोई नहीं रोक सकता और board में आप अपनी एक अलग पहचान बना सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर मिलेगा, उस नंबर से भी जाकर जुड़ सकते हैं आप। मिलते हैं जल्दी हम लोग, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद, जय भारत। इसे शेयर जरूर कीजिएगा।